हेलो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल FANTASY DOORDARSHANOFFICIAL में। आज के इस वीडियो में भारत वर्सेस स्कॉटलैंड का जो मैच है, icct20 का जो मैच है, उसके बारे में ए टू जेड डिटेल्स आपको पता चलेगी। जैसा कि हमने कल last Match बताया था आपको कि भारत कमबैक करते हुए नजर आएगा, भारत कमबैक करते हुए भी नजर आया। उसके पहले भी हमने बताया था कि अगर भाई देखो टॉस का बहुत ज़्यादा मैटर रहता है, टॉस जो जीता वो मैच भी जीत सकता है अगर वो अच्छा खासा मतलब परफॉर्मेंस दिया, उसके प्लेयर्स परफॉर्मेंस दिए तो। जैसा कि आपको दो मैच से दिखा, जैसा कि आपको पाकिस्तान के प्लेयर्स दिखे, अच्छे खासे फॉर्म में दिखे, अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखा उनका, जिसके वजह से इंडिया थोड़ी सी हारते हुए नजर आई उनके सामने। बट फिलहाल जो last Match हुआ था जो अभी फिलहाल उसमें कमबैक करते हुए नजर आई थी अफगानिस्तान के साथ, इंडिया ने कमबैक करते हुए नजर आया था। फिलहाल बहुत ही तगड़ा स्कोर खड़ा किया था 211 का। स्टार्टिंग में बैटिंग ही मिल रहा था, जान रहे थे सब लोग कि टॉस अगर जीतेंगे भी तो भी बैटिंग ही करना है और टॉस अगर हारते भी हैं तो भी बैटिंग ही करना है। उनको पता था अपने कैप्टन को विराट कोहली को, तो इसलिए उन्होंने उस टाइप से मतलब प्रैक्टिस करवा के अपने बैटर्स को, बैट्समैन को तैयार करके लाए थे। रोहित शर्मा और के एल राहुल ने हैट्रिक मारकर वहाँ पर अच्छी खासी पारी अपनी निभाई थी, अदा की थी। भाई बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस था। विराट कोहली करीब छठवें नंबर पे या चा-, पाँचवें नंबर पे उनका प्रेडिक्टेड प्लेइंग 11 था आने का, फिलहाल तो आए नहीं थे, लेकिन सेकंड नंबर थर्ड नंबर मतलब एक तरफ से कैप्टनसी देखा जाए तो बहुत हद तक बहुत ही बेहतरीन रहने वाली थी इंडिया की अफगानिस्तान के खिलाफ। तो हम उम्मीद करते हैं स्कॉटलैंड के साथ भी उसी तरीके की कैप्टनशिप भी नज़र आए आज, उसी तरीके की पार्टनरशिप नज़र आए राहुल और रोहित के बीच, जिससे क्या है अच्छी खासी स्कोर वहाँ पर खड़े होते हुए नजर आए और अच्छी खासी रन्स वहाँ पर नजर आए और जिसके क्या जिसमें अपने को रोमांचक मजा आया और मैच वगैरह जीते हुए नजर आए इंडिया। अपन भी यही उम्मीद लगा कर रखे हैं, बट फिलहाल तो डिपेंड करता है कि पिच का कंडीशन क्या है, टॉस जीत कर प्रैक्टिस में क्या लाते हैं लोग, बस यही इंपॉर्टेंट रहता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर लास्ट दो मैच की बात करूँ तो इंडिया दो, एक, दो मैच तो हारा है, एक ही मैच अभी जीत कर आ रहा है। वही अगर स्कॉटलैंड की बात करूँ तो करीब दो मैचेस ये जीत कर आ रहा है, सिर्फ एक ही मैच हारा है। तो दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा है, बट फिलहाल देखने वाली बात ये है कि दोनों में से तगड़ी टीम कौन सी नज़र आएगी आपको। देखो भारत की भी कोई कम कमज़ोर टीम नहीं है स्कॉटलैंड के खिलाफ, तो बहुत ही तगड़ी टीम है भारत, बट फिलहाल स्कॉटलैंड के पास बहुत ही अच्छे खासे प्लेयर्स नज़र आएंगे आपको। प्लेयर्स के नाम बता देता हूँ मैं आपको, जिनका नाम सुनकर यार आपने इंटरनेशनल मैचेस में भी उनका नाम सुना होगा आपने। आपको देखो सी ग्रेविस नज़र आ जाएंगे स्कॉटलैंड की तरफ से, और उसके बाद व्हील नज़र आ जाएंगे। बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं भाई, बड़े-बड़े प्लेयर हैं, एम क्रैम्स आ जाएंगे, सैम्स भी आ जाएंगे, बहुत सारे प्लेयर्स हैं भाई स्कॉटलैंड की तरफ से। आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बहुत ही तगड़े तगड़े बॉलर्स भी हैं स्कॉटलैंड के पास। अगर बॉलिंग पहले करता है स्कॉटलैंड तो थोड़ी सी इंडिया के लिए डगमगाती हुई नजर आएगी, क्योंकि आईपीएल में भी सी ग्रेविस शायद, अ, या सी व्हील दोनों सीपीएल में भी खेल चुके हैं, तो मेरे ख्याल से दोनों का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो मे बी इस मैच में भी थोड़ा सा इंडिया को स्ट्रगल करते हुए नज़र आते हुए देखेंगे आप लोग। बट फिलहाल मैं इस, अगर, पावर हिटर की बात करूँ तो इंडिया की तरफ से अगर ओपनर बैट्समैन में कुछ चेंजेस कर दिया जाए, राहुल को करीब तीसरे या दूसरे नंबर पे भेज दिया जाए तो करीब बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। बट वहीं अगर रोहित की बात करूँ तो करीब इनको तीसरे या चौथे नंबर पे भेजा जाए, जिससे क्या है थोड़ा सा जो परफॉर्मेंस है इंडिया का बहुत ही ज़्यादा सुधर जाएगा और जो मिडिल में आकर ये लोग पारी संभालेंगे, थोड़ा सा टेंस हो जाता है टीम के ऊपर अगर ओपनर्स आउट हो जाते हैं, ओपनर्स ही मेन मेन अगर आउट हो जाएंगे तो फिर उसके बाद जीतने का चांस बहुत ही रेयर हो जाता है। बट अगर ओपनर को ही मिडिल में भेजा जाए तो थोड़ा सा विनिंग के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाते हैं, क्योंकि as a top order fail हुआ तो मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन के ऊपर पूरा बर्डन बन जाता है कि हमको अब अपना मैच संभालना ही संभालना है, जिसके वजह से उनका परफॉर्मेंस एक अलग लेवल का ही बन जाता है। तो बस वही चीज़ ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा कैप्टनशिप पे ध्यान देना पड़ेगा विराट कोहली को, देखना पड़ेगा कि कौन सा प्लेयर अच्छा है कौन सा नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं मैच को बिना देर के हुए। उससे पहले मैं बता दूं, वीडियो में नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दीजिएगा। चलिए आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखा देता हूँ मैं, डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो या फिर आप सर्च कर सकते हो टेलीग्राम में जाकर at the rate fantasydoordarshanofficial आपको सर्च करना है, तुरंत हमारा चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आपको ज्वाइन हो जाना है। 3.9.27 के मेंबर से वहाँ पर आपको ज्वाइन कर लेना है, आप भी वहाँ के लकी फैमिली बन जाएंगे। बहुत ही अच्छी खासी विनिंग्स आपको देखने को मिलेगी वहाँ पर, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ प्रूफ। प्रूफ आप खुद देख सकते हो भाई, आपके सामने है। अच्छी खासी विनिंग वहाँ पर देखने को मिलेगी आपको, हर सभी मैच का आप टीम्स वगैरह आपको मिल जाएगी भाई, तो आकर देख लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। खाली आपको क्या करना है, देखो कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ अपने मतलब फ्रेंड वगैरह को इस ग्रुप में ज्वाइन करा लेना है बस, इससे ज़्यादा और हमें कुछ नहीं चाहिए भाई। एक रुपया आपसे नहीं लेना है अपने को, बस क्या करना है आपको अपने फ्रेंड्स को भी ज्वाइन कर लेना है। अगर आप जीत रहे हो तो चार लोग को और लेकर आओ, जिन लोग जीते चार लोग, ठीक है, तो ऐसे लोग को लेकर आओगे जिससे हमारा चैनल ग्रो होगा। बस या हम यही चाहते हैं, हमारा मोटिव ही यही है कि हमारा चैनल ग्रो हो। अगर हमारा चैनल आप लोग की वजह से ग्रो होता है तो आप लोग हमारे लिए लकीएस्ट फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे। तो जरूर से आकर ज्वाइन कर लीजिएगा। गिव वगैरह भी मिलता है, अच्छी खासी विनिंग्स मिल जाएगी, टीम्स मिल जाएगी, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों की मिल जाएगी। टीम कैसे लगाना है कैसे नहीं लगाना है ये सब का वीडियो अपन बनाकर दे देते हैं आपको, तो जरूर से आकर ज्वाइन कर लीजिएगा। बहुत ही बेहतरीन विनिंग होने वाली है आप सभी की इस चैनल को ज्वाइन करने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देख सकते हो आप ऋषभ पंत और एम क्रॉस जैसे प्लेयर्स यहाँ पर खेलते हुए नजर आएंगे आपको। विराट कोहली, रोहित शर्मा, राहुल मुंसे, वेरिंगटन, कॉटजियर, मैकलेड और सूर्य कुमार यादव, पांड्या, जॉन्स, बज, ये सभी लाइनअप हैं। बट फिलहाल खेलते हुए आपको लिमिटेड ही प्लेयर्स नजर आएंगे। अगर ऑलराउंडर सेक्शन से बात करूँ तो एम लिस्क, ग्रेविस, जडेजा नजर आएंगे। बॉलिंग सेक्शन से बात करूँ अगर तो चक्रवर्ती शायद ही खेलते हुए नजर आएंगे आपको, और इवांस आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं, मैथ्यू वेड खेलते हुए नजर आ सकते हैं, एस शरीफ खेलते हुए नजर आ सकते हैं, मोहम्मद शमी तो खेलेंगे ही, रविचंद्रन अश्विन को शायद खिलाया जा सकता है, बुमराह खेलते हुए नजर आएंगे आपको। सिर्फ यही प्लेयर खेलते हुए नजर आएंगे। अभी तो फिलहाल मैंने किसी भी प्लेयर्स को सेलेक्ट नहीं किया है। मैं दो जीएल का टीम आपको दिखाऊंगा, दो ग्रैंड लीग का टीम कैसे रहेगा उसका कॉम्बिनेशन के हिसाब से आपको बता दूंगा। पहले तो बना लेते हैं अपन एक लिमिटेड एडिशन का टीम रिकॉर्ड के हिसाब से। तो पहले तो अपन पिक करेंगे भाई एम क्रॉस को। रोहित ऋषभ पंत भी अच्छे पिक रहेंगे, कैच वगैरह आपको लेते हुए नजर आ सकते हैं। बट फिलहाल मैं ऋषभ पंत के साथ ना जाकर एम क्रॉस के साथ जा रहा हूं, जो मेरे लिए टॉप पिक का काम कर सकते हैं, अच्छे खासे पिक बन।
अब बैटिंग सेक्शन से अगर बात करो तो इधर से आप तो देखो विराट को भी रख सकते हो क्योंकि ये 48 परसेंट सिलेक्शन हो गया है, बट एक प्लेयर के ऊपर आप जज नहीं कर सकते। एक मैच में आप इसको एक मैच में नहीं चला है तो इसका मतलब ये नहीं कि सभी मैचेस में नहीं चलेंगे। जरूर से पिक कीजिएगा, ग्रैंड लीग के टॉप पिक रहेंगे आपके लिए। अब इधर से दो प्लेयर मिल जाते हैं भाई, लोकेश राहुल और रोहित शर्मा। आपको ये दो प्लेयर को अपने टीम में एक तो ग्रैंड लीग में आप चाहे तो दोनों को पिक कर सकते हो। एक ग्रैंड लीग में क्या करना, एक को पिक करना, एक को ड्रॉप कर देना, ऐसा कुछ कर लेना, मतलब थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ेगा। जिस टाइम इसको ड्रॉप करके इसको पिक करोगे तो इसको कैप्टन बनाइएगा। सेकंड वाले टीम में जब दोनों को पिक कर रहे हो उस समय रोहित को वाइस कैप्टन बना दीजिएगा। कुछ इस प्रकार का कॉम्बिनेशन लगाना पड़ेगा कि मतलब अगर एक प्लेयर छूट भी जा रहा है और अगर छूटा हुआ प्लेयर चल भी जाता है तो आपके लिए कोई लॉस का कारण मत बने, अच्छा खासा विनिंग आपको कराकर चले जाए भाई। वो चले भी तो भी फायदा है, नहीं चले तो भी फायदा है, ऐसा टाइप का कुछ कॉम्बिनेशन आपको क्रिएट करना पड़ेगा वरना आपका लॉस होगा। ऑलराउंडर सेक्शन से देखो ग्रेविस को भी रख सकते हो, लिस्क को भी रख सकते हो। सिलेक्शन के हिसाब से जाओगे तो लिस्क जाएगा आपके लिए, बट ग्रेविस मेरे लिए टॉपिक है। और जडेजा को आप चाहे तो पिक कर सकते हो, मैं उनको ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि मैं बॉलिंग सेक्शन से ज़्यादा प्लेयर्स को अपनी टीम में ट्राई करूँगा। इधर से देखो रविंद्रन अश्विन खेलते हुए नजर आएंगे तो मैं बिल्कुल पिक करूंगा। मोहम्मद शमी का रिकॉर्ड अच्छा है, मेरे ख्याल से आज के इस मैच में कमबैक करते हुए नजर आएंगे आपको। मोहम्मद शमी को पिक कर रहा हूं, या फिर आप चाहे तो रिस्क लेकर ड्रॉप भी कर सकते हो। मैं अभी फिलहाल मोहम्मद शमी के साथ जा रहा हूँ। शरीफ को बिल्कुल नहीं ड्रॉप कर सकता, शरीफ इतने इंपॉर्टेंट पिक हैं, इनको ड्रॉप करना मतलब बहुत ज़्यादा रिस्क ले लेना हो जाता है। फिलहाल तो मैं रिस्क लेना नहीं चाहता हूँ अपनी टीम में। बुमराह के साथ बिल्कुल जाना चाहूँगा। इधर से एक और प्लेयर के साथ जाना चाहूँगा, मैथ्यू वेट आ जाते हैं। तो भाई टीम कॉम्बिनेशन आपके सामने है, जो जैसा है सब कुछ क्रिएट आपके सामने किया है मैंने। इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन आप एक फिक्स रख सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैंने कैप्टन अगर मान लो राहुल को रख दिया है तो वाइस कैप्टन ग्रेविस के साथ जा सकता हूँ या फिर एम क्रॉस के साथ जा सकता हूँ। एम क्रॉस के साथ जाता हूँ तो सेकंड इनिंग में आ, मतलब सेकंड टीम में क्या करूँगा, एम क्रॉस को बिल्कुल अपनी टीम से रिमूव कर दूंगा। और वहीं अगर ग्रेविस के साथ जाता हूं तो ग्रेविस को रिमूव करके मैं लिस्क के साथ जा सकता हूं। तो जैसे कि ये फर्स्ट मेरा टीम देख सकते हो, आपको कैप्टन वाइस कैप्टन दिख गया। दो टीम और मैंने क्रिएट की है, ये भी आपको दिखा दूंगा। देखो दो टीम, एक टीम ये रहेगी मेरी एम क्रॉस ऋषभ पंत सब है इसमें। फिलहाल मैंने रिस्क लिया है रोहित शर्मा के साथ, इसमें आप चाहे तो ट्राई भी कर सकते हो, इसमें से जडेजा को ड्रॉप करके रोहित के साथ जा सकते हो। फिलहाल मैंने रिस्क लेना नहीं समझा, इसलिए मैंने रोहित को ड्रॉप कर दिया है, जडेजा को पिक कर लिया है, क्योंकि जडेजा आपको हर मैच में कैच वगैरह लेते हुए एक एवरेज पॉइंट आपको देते हुए नजर आ ही जाएंगे। क्योंकि कल के मैच, पिछले मैच में आपने देखा था अफगानिस्तान के साथ जब मैच हुआ था तो जडेजा बहुत ही ज़्यादा कैच वगैरह करते हुए नजर आ से आ रहे थे भाई, जहां खड़े होते थे वहीं बॉल जाता था कैच होने के लिए। सेकंड टीम मेरा देख सकते हो भाई, कैप्टन वाइस कैप्टन क्या है आपके सामने है, जो कुछ बना है भाई, लिस्क को रखा है, शरीफ को रखा है, बेल को रखा है, बुमराह अश्विन है यहाँ पर, और बैरिंगटन रोहित को रखा है मैंने यहाँ पर, और कोटेजर को रखा है। आप चाहो तो कोटेजर को ड्रॉप करके, पंत को ड्रॉप करके यहाँ पर लोकेश राहुल आ, उनके साथ जा सकते हो, विराट कोहली के साथ, और यहाँ पर पंत की जगह यहाँ ऑलराउंडर सेक्शन से जडेजा को ट्राई कर सकते हो। चेंजेस आपके हाथ में है, कैप्टन वाइस कैप्टन देख सकते हो इस टीम का भी। और एक और जो टीम बनाई थी मैंने आपके सामने बनाई थी, जो कैप्टन राहुल था, वाइस कैप्टन ग्रेविस था, ये टीम का कॉम्बिनेशन भी आप देख सकते हो। चेंजेस आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप करना चाहते हो तो बिल्कुल करिएगा, क्योंकि देखो चेंजेस करने से थोड़ा सा आ, मतलब ऐसा तो है नहीं कि भाई हर दिन हमारा अच्छा जाएगा, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा चेंजेस मैं हमेशा बोलता वीडियो देखकर कर दीजिए करिए, जिससे बहुत ही अच्छी खासी आपकी विनिंग्स होते जाएगी। और एक चीज़ आपने गौर किया होगा, शरीफ को मैंने हर टीम में ट्राई किया है, तो मेरे ख्याल से शरीफ आज के मैच में की प्लेयर बनेंगे, तो इसलिए शरीफ को मैं बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना चाह रहा हूँ। तो आप चाहे तो ड्रॉप भी कर सकते हो या फिर आप रिस्क भी ले सकते हो। ठीक है गाइस, मिलता है हमारे नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ।